नमस्कार, डेली Editorial Analysis से संबंधित आज के इस वीडियो में आपका स्वागत है। इस वीडियो के अंतर्गत आज हम जिस विषय पर चर्चा करने वाले हैं उसे लिया गया है दी इंडियन एक्सप्रेस से, और जैसा कि आप शीर्षक देख रहे हैं है कि हाउ एमपीज आर सस्पेंडेड, मतलब यहां पर है सांसदों को निलंबित कैसे किया जाता है, और यह हमारे लिए जीएस पेपर टू में पॉलिटी के दृष्टिकोण से काफी महत्वपूर्ण है। अब हमें जैसा कि पता है कि कल की बात है, मतलब सोमवार की बात है, कि सांसद सदस्यों को निष्कासित किया गया, और अगर हम उसमें कुल संख्या की बात करें तो लोकसभा से 33 और राज्यसभा से 45 ये सांसद थे जिन्हें संसद से निष्कासित कर दिया गया, और इस प्रकार कुल संख्या हो जाती है 78। और पिछले सप्ताह 14 सांसदों को शीत सत्र जो चल रहा है अभी उसके जो बचे हुए दिन हैं उसके लिए उन्हें निलंबित कर दिया गया। अगर हम दोनों संख्याओं को जोड़ दें तो यह संख्या कितनी हो जाती है, बानवे हो जाती है। इसका मतलब लगभग 100 सांसदों को बर्खास्त किया जा चुका है। अगर हम प्रतिशत के रूप में देखें तो कुल निलंबित सदस्यों की संख्या कितनी है, तो कुल सांसद जो है उनका 12%। अब सवाल यहां पर यह उठता है कि ये जो एमपी जिन्हें निलंबित किया गया है, आखिर निलंबन का आधार क्या है? तो उनके निलंबन का आधार है संसदीय कार्रवाई में गतिरोध को पैदा करना है। अब संसदीय कार्रवाई में क्या गतिरोध पैदा हो रहा था, तो मामला यहां पर यह था कि जो विपक्ष है, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो, तो इनके द्वारा यह मांग की जा रही थी कि हाल ही में संसद में जो कुछ लोगों का प्रवेश हो गया था और उनके द्वारा जो उपद्रव मचाए गए थे उसको लेकर गृह मंत्री का बयान आए, मतलब संसद में गृह मंत्री उस स्थिति को स्पष्ट करे। फिर अगला सवाल यहां पर यह है कि जो एमपीज होते हैं वो पार्लियामेंट को डिस्टर्ब क्यों करते हैं? तो सामान्य से अगर हम कारण की बात करें तो विपक्षी का जो विरोध होता है वह विरोधी संसदीय कार्रवाई में गतिरोध पैदा करता है। और ऐसा नहीं कि ये कोई अभी से हो रहा है, अगर हम पिछले 70 साल से देखें या पिछले 30 वर्षों में अगर हम देखें तो यह जो प्रवृत्ति है वो काफी बढ़ गई है। चाहे किसी भी दल की सरकार हो या कोई भी विपक्षी दल हो, मैं किसी खास दल की बात नहीं कर रहा हूं, किसी भी दल का विपक्ष हो, वो कहीं ना कहीं गतिरोध पैदा करते हैं, संसद की कार्रवाई को चलने देने से रोकते हैं। भले ही आज जो सरकार वो भी कभी विपक्ष में थी और भले ही आज जो विपक्ष वो कभी सरकार में थी, तो ये इनका चलता रहता है। मतलब यहाँ पर एक दिमाग में बिठा के रखा है इन्होंने कि भाई हम विपक्ष है तो हम विरोध करेंगे ही करेंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। लेकिन उसके अलावा अगर हम पीआरएस लेजिस्लेटिव रिसर्च के एक विशेषज्ञ की बात करें तो उनका यहां पर यह कहना है कि मुख्य ऐसे चार कारण हैं जिसके कारण विपक्षी संसदीय कार्रवाई में गतिरोध पैदा करते हैं। वो क्या कारण है? तो पहला है कि महत्वपूर्ण मुद्दों को उठाने के लिए इन सांसदों के पास समय का अभाव है। दूसरा कारण यहां पर यह है कि सरकार का एक उदासीन रवैया, रवैया इस तरीके से कि विपक्ष जिन किसी भी मुद्दों को संसद में उठाते हैं और उस पर सरकार से मांग करते हैं कि सरकार अपना पक्ष रखे, तो सरकार लगभग उस मामले पे उदासीन रहती है, जिसके कारण विपक्ष का संयम टूट जाता है और फिर वो संसदीय कार्रवाई को रोकते हैं, वहां पर वेल के पास जाते हैं।
तीसरा यहां पर यह है कि कभी-कभी यह भी देखा गया है कि कई ऐसे विपक्ष के नेता हैं जो महज राजनीतिक लाभ के लिए या लोकप्रियता को प्राप्त करने के लिए वो ऐसा व्यवहार करते हैं जो कहीं से भी उचित नहीं है। और जो चौथा कारण इन्होंने बताया वह यह है कि उपद्रवी सांसद के विरुद्ध त्वरित कार्रवाई की कमी है। मतलब ऐसा कोई भी नियम हमारे यहाँ पर नहीं है जिसमें कि कोई भी उपद्रवी सांसद हो तो उसके अगेंस्ट में प्रॉम्प्ट एक्शन लिया जा सके। और एक महत्वपूर्ण बात यह है कि इस मामले पर अगर हम 70 वर्षों की प्रगति को देखें तो एक ही कानून है और उसी कानून के द्वारा इसको संचालित किया जाता है और उसको नियंत्रित करने का प्रयास किया जाता है। तो अगर हम देखें कि जो एमपी होते हैं वो किस प्रकार से निलंबित किए जा सकते हैं, तो सबसे पहले तो यहां पर यह बात है कि सांसदों को निलंबित करने के अगर हम अधिकार रखने की बात करें तो यह अधिकार लोकसभा में लोकसभा अध्यक्ष को है और राज्यसभा में राज्यसभा के अध्यक्ष को है, मतलब वहां के चेयरमैन को है, और लोकसभा में लोकसभा के स्पीकर को है। फिर इसका क्या आधार है, तो आधार है rules of procedure and conduct of business, जिसके अंतर्गत लोकसभा में नियम है कौन-कौन से, 373, 374 और 374 ए, जबकि राज्यसभा में कौन सा कानून है, तो कानून है 255 और 256। हाँ, दोनों सदनों में मतलब लोकसभा और राज्यसभा में सांसदों को हटाने संबंधी जो प्रक्रिया है वो समान है, उसमें किसी प्रकार का कोई अंतर नहीं है। अब सांसदों को संसद से निलंबित करने की प्रक्रिया की शुरुआत कैसे होती है, तो शुरुआत इस तरीके से होती है कि दोनों में से जो सदन है, कोई भी सदन मतलब लोकसभा या राज्यसभा के जो भी प्रिजाइडिंग ऑफिसर है, या लोकसभा में लोकसभा का अध्यक्ष और राज्यसभा में राज्यसभा के अध्यक्ष, तो इनके द्वारा सबसे पहले उस सांसद को जो लगातार उपद्रव मचाता है या लगातार हल्ला करता है, उस सांसद को यह कहा जाता है कि वह संसद को छोड़ दे। इसके लिए लोकसभा में जो नियम है वह है 373 और राज्यसभा में जो नियम है वह है 255। फिर जो अगली प्रक्रिया होती है वह अगली प्रक्रिया यह है कि अगर लगातार वह सांसद संसद की कार्रवाई में गतिरोध पैदा करता है तो फिर इसके अंतर्गत उस सांसद को हटाने से संबंधित या उसकी बर्खास्तगी से संबंधित, सस्पेंशन से संबंधित एक संकल्प या मोशन संसद में लाया जाता है और फिर उसको पारित कराया जाता है। और उसके पारित होने के साथ ही जो वह सांसद है वह सत्र की समाप्ति तक सदन में प्रवेश नहीं कर सकता है। और इसके लिए जो कानून है वह देखिए, इसके लिए लोकसभा में रूल 374 में इसका उल्लेख किया गया है और राज्यसभा में इसके लिए रूल 256 में इसका उल्लेख किया गया है। हाँ, अगर हम 2001 से पहले तक देखें तो कोई विशेष इसमें संशोधन नहीं किया गया था, लेकिन 2001 में एक विशिष्ट संशोधन किया गया। उसके अंतर्गत यहां पर यह किया गया कि रूल 374 ए के अंतर्गत लोकसभा के अध्यक्ष को सांसदों को बर्खास्त करने के मामले में थोड़ा सा इंपावर्ड किया गया, थोड़ा उन्हें सशक्त किया गया। वह किस तरीके से, वह इस तरीके से कि अगर लोकसभा का अध्यक्ष किसी भी सांसद को नेम्ड करता है, मतलब उसे अगर विशिष्ट सूची में डालता है, और विशिष्ट सूची में डालने का कारण यह है कि वह संसदीय कार्रवाई में लगातार गतिरोध पैदा करता है, तो फिर वह जो सांसद है उस सांसद को वह स्वतः ही निलंबित कर सकता है पांच दिन की अवधि के लिए या सत्र में जो भी शेष समयावधि है उसके लिए। मतलब यहां पर यह है कि सांसद को निलंबित करने के लिए अलग से किसी भी प्रकार के संकल्प को पारित करने की आवश्यकता नहीं है, जैसा कि राज्यसभा में हमने देखा। राज्यसभा में हमने इसलिए यह देखा क्योंकि राज्यसभा के पास लोकसभा की यह शक्ति नहीं है। तो राज्यसभा में अभी भी वही नियम है क्या कि जो भी संसदीय मामलों के मंत्रालय है, किसी भी सांसद को या सांसदों को अगर निलंबित करना होता है तो फिर उससे संबंधित वह मोशन लेकर आते हैं और फिर उसे पारित करना पड़ता है। आगे यहां पर यह है कि अधिकतम कितने दिनों के लिए किसी भी सांसद को या सांसदों को निलंबित किया जा सकता है। तो अधिकतम किसी भी सांसद को या सांसदों को सत्र के शेष दिन के लिए ही निलंबित किया जा सकता है। लेकिन एक बात ध्यान रखने की है, वह यह रखने की है कि अगर एक्सट्रीम मिसकंडक्ट है, मतलब अत्यधिक खराब व्यवहार है किसी भी सांसद का, तो यह भी हो सकता है कि उस सांसद की संसद सदस्यता समाप्त हो जाए। अगर हम यहां पर देखें कि पिछले कुछ सालों में क्या स्थिति रही है सांसदों के निलंबन से संबंधित, तो 2019 से लेकर अभी तक एक सौ उनचास सांसद निलंबित हो चुके हैं। अगर इसकी तुलना हम करें 2009-14 से तो वह संख्या थी 36 और 2014-19 से वह कितनी थी 81। ठीक उसी समय राजीव गांधी के समय में नवासी सांसदों को भी निलंबित किया जा चुका था। इसीलिए मैं बार-बार यह कह रहा हूं कि कोई यह नई बात नहीं है। हाँ, यह है कि संख्या अब कुछ ज्यादा दिख रही है। निष्कर्ष के रूप में हम इस पर क्या कह सकते हैं? देखिए, सबसे बड़ी बात तो यहां पर यह है कि इतनी बड़ी संख्या में सांसदों को निलंबित करना यह कहीं से भी उचित नहीं है, क्योंकि संसद लोकतंत्र का घर है और इससे लोकतांत्रिक प्रक्रिया का हनन होता है। इसीलिए बड़ी संख्या में सांसदों का निलंबन किसी भी दृष्टिकोण से उचित नहीं है। दूसरी बात यहां पर महत्वपूर्ण यह है कि सरकार को विपक्ष के साथ संवाद स्थापित करना चाहिए। अगर मान लें कि विपक्ष ने किसी भी मुद्दे को उठाया है तो उस पर सरकार कोई भी एक तिथि दे दे या कोई भी एक दिन निश्चित कर दे बहस करने के लिए या तर्क वितर्क करने के लिए। सरकार के द्वारा अगर उदासीन रवैया अपनाया जाता है तो जैसा कि मैंने पहले भी कहा, विपक्ष का संयम टूट जाता है और फिर विपक्ष संसदीय कार्रवाई में गतिरोध पैदा करता है। दूसरी बात यहां पर यह है कि विपक्ष को भी उत्तरदायित्वपूर्ण भूमिका का निर्वहन करना चाहिए, उसका निर्वाह करना चाहिए। वह इस तरीके से, क्योंकि विपक्ष भी संसदीय मर्यादा को ठीक उसी प्रकार से स्थापित कर सकता है या उस पर भी उतना ही दायित्व है संसदीय मर्यादा को स्थापित करने का जितना कि दायित्व सरकार पर है। और विपक्ष भी छोटी-छोटी राजनीतिक लोकप्रियता या राजनीतिक लाभ के लिए संसद की जो कार्रवाई है उसको चलने देने से ना रोके, क्योंकि फाइनली इससे यही होता है कि लोकतांत्रिक प्रक्रिया का ही नुकसान होता है। और अंत में सरकार को एक सामंजस्यपूर्ण व्यवस्था बनानी चाहिए संसद में, चाहे वो लोकसभा हो चाहे वो राज्यसभा हो। तो इस प्रकार डेली Editorial Analysis से संबंधित आज के इस वीडियो में हमने यहाँ पर यह देखा है कि किस प्रकार सांसदों को निलंबित किया जा सकता है और कब तक सांसदों को निलंबित किया जा सकता है और सांसदों का यह निलंबन कहाँ तक उचित है और कहाँ तक अनुचित। तो इस प्रकार इस वीडियो को हम ये समाप्त करते हैं। फिर मिलेंगे नई जानकारी के साथ। नमस्कार।
Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.